नमस्कार दोस्तों, the exam hacker channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोग ग्रोथ पोल थियरी जो पेरू का और बुद्धदेव का दोनों का कॉन्सेप्ट हम लोग स्टडी कर लिए थे। जो अगला टॉपिक जो मॉडल एंड थियरी में मेंशन है UPSC के सिलेबस में वो क्या है, von Thunen model of agriculture, जो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग स्टडी करने वाले हैं। तो दोस्तों, वॉन थुनेन का जो मॉडल है वो क्या है, लोकेशन थियरी है। लोकेशन थियरी है जो एग्रीकल्चर का पैटर्न, एग्रीकल्चर कैसे करते हैं या लैंड यूज क्या होती है एग्रीकल्चर के लिए, उसके पैटर्न को बताती है। ठीक है, और एक्सप्लेन क्या करती है, क्रॉप प्रोडक्टिविटी को भी एक्सप्लेन करती है, और फिर एक्सप्लेन क्या करती है कि जो हायरार्की होती है एग्रीकल्चर क्रॉप का उसको भी एक्सप्लेन करती है। तो यहाँ देख लेते हैं वॉन थुनेन जो मॉडल है एग्रीकल्चर का वो क्या है, लोकेशन थियरी है जो एग्रीकल्चर के लैंड यूज पैटर्न को एक्सप्लेन करती है और हायरार्की ऑफ एग्रीकल्चर क्रॉप को भी एक्सप्लेन करती है। ठीक है, तो इस मॉडल को डिस्कस करने से पहले हम लोग कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी जो मॉडल में यूज हुए हैं उसको स्टडी कर लेंगे और बाद में मेन जो थियरी है, जो मेन मॉडल है उसको स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बेसिक टर्मिनोलॉजी जो मॉडल में यूज हुए हैं, सबसे पहले क्रॉप प्रोडक्टिविटी। तो क्रॉप प्रोडक्टिविटी क्या होती है कि ratio between agriculture output to input, यानी मान लो एक एग्रीकल्चर फील्ड है तो उसमें इनपुट 10 रुपये लगे और आउटपुट 100 रुपये आए, तो यहाँ पे प्रोडक्टिविटी आप देख सकते हो 100/10 हो गए। और दूसरी एग्रीकल्चर फील्ड है, यदि इनपुट 20 रुपये और 100 रुपये आउटपुट आया तो 100/20 हो गए। तो आप देखोगे प्रोडक्टिविटी इसकी ज़्यादा है, ठीक है, इसकी ज़्यादा है और इसकी कम है। तो क्रॉप प्रोडक्टिविटी क्या होती है कि एग्रीकल्चर आउटपुट टू इनपुट का रेशियो को क्रॉप प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। फिर क्रॉप इंटेंसिटी क्या होती है, इंटेंसिव फार्मिंग क्या होती है। क्रॉप इंटेंसिटी उसको बोलते हैं जैसे एक ईयर में कितने क्रॉप उगाया गया, जैसे एक साल में 2 से ज़्यादा क्रॉप यदि उगाए जाते हैं तो बोलते हैं हाई क्रॉप इंटेंसिटी है। तो इसके लिए क्या ज़्यादा मनी ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा फर्टिलाइजर यूज होती है, लेबर ज़्यादा यूज होती है। तो क्रॉप इंटेंसिटी में ज़्यादा लेबर का यूज होता है, ज़्यादा मनी का यूज होता है, ज़्यादा फर्टिलाइजर का यूज होता है, इसको ध्यान रखना। फिर एक्सटेंसिव फार्मिंग क्या होती है, इसमें आप देख सकते हो एक ईयर में एक या दो, यानी दो से ज़्यादा क्रॉप वहाँ पे प्रोड्यूस नहीं किया जाता, उस पर फार्मिंग नहीं किया जाता, और उसके लिए लो यील्ड होता है, उपज कम होती है और इनपुट भी कम अप्लाई किया जाता है एज पर इंटेंसिव फार्मिंग, तो एक्सटेंसिव फार्मिंग उसको बोलते हैं। ठीक है, फिर मिक्स्ड क्रॉपिंग क्या बोलते हैं, मिक्स्ड क्रॉपिंग उसको बोलते हैं जब एक एग्रीकल्चर एरिया में साइमल्टेनियसली दो, एक से ज़्यादा क्रॉप उगाया जाता है। जैसे गेहूं और चना एक साथ ही एक फील्ड में उगाया जाता है, उसको बोलते हैं मिक्स्ड क्रॉपिंग। फिर देखो हिंटरलैंड वर्ड आया, हिंटरलैंड उसको बोलेंगे ऐसा लैंड जहाँ पे रिवर या कोस्ट लाइन ना हो, जैसे कोस्टल लाइन ना हो, वहाँ पे रिवर भी ना गुजरती हो ना ही कोस्ट लाइन हो, तो यहाँ पे क्या रिवर और कोस्ट लाइन नहीं होती, उसको बोलते हैं हिंटरलैंड। फिर आइसोलेटेड स्टेज उसको बोलते हैं कि जहाँ पे फ्लैट एरिया हो, यानी कि ऐसा रीजन जहाँ पे फ्लैट हो टोटली और सॉइल फर्टिलिटी या क्लाइमेट जो हो या रिसोर्स का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो वहाँ पे, तो ऐसा स्टेट जहाँ पे इक्वल सॉइल फर्टिलिटी हो, क्लाइमेट भी इक्वल हो और वहाँ पे रिवर और माउंटेन ना हो और फ्लैट एरिया हो, उसको बोलते हैं आइसोलेटेड स्टेट। तो ये रहा बेसिक टर्मिनोलॉजी आज के इस मॉडल में। अब देखते हैं बेसिक एजम्पशन क्या क्या लिए। तो von Thunen ने बेसिक एजम्पशन क्या लिया कि एक आइसोलेटेड स्टेट होगा। अभी आइसोलेटेड स्टेट का हमने डिफिनेशन देख लिया है, वो कंप्राइज करेगा मार्केट एरिया हो गया और सराउंडिंग एग्रीकल्चर हिंटरलैंड होगा, यानी एक मार्केटिंग एरिया होगी और सराउंडिंग एग्रीकल्चर हिंटरलैंड होगा यहाँ पे। फिर market receive goods only from hinterland, यानी कि हिंटरलैंड से ही मार्केट रिसीव करेगा गुड्स को, यानी गुड्स का फ्लो ऐसे होगा। फिर hinterland sell goods only to market, यानी इसी मार्केट में सेल करेगा हिंटरलैंड, कहीं बाहर सेल नहीं करेगा, ठीक है। Farmer are settled in hinterland, hinterland में फार्मर यहाँ पर रहते हैं और वो चाहते हैं कि अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करें, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करेंगे फार्मर। फिर only one mode of transport, transport जो होंगे गुड्स को ले जाने के लिए मार्केट में, मार्केट से लाने के लिए, वो क्या होंगे, घोड़े के द्वारा होंगे, घोड़ा गाड़ी होगा, ठीक है। फिर ट्रांसपोर्टेशन जो कॉस्ट होंगे वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे डिस्टेंस की, यानी यहाँ से यदि सेल करेगा यहाँ मार्केट में जाएगा तो ज़्यादा कॉस्ट लगेगी एज कम्पेयर टू नज़दीक नज़दीक में मार्केट से जाएगा, तो जो कॉस्ट होंगे प्रोपोर्शनल होंगे डिस्टेंस के। तो ये रहा बेसिक एजम्पशन, इसको आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। फिर देखो टू मेन प्रिंसिपल अप्लाई किया गया, अप्लाई किया गया प्रिंसिपल की क्रॉप जो इंटेंसिटी होती है और प्रोडक्टिविटी होती है वो डिक्रीज करती है यदि मार्केट से दूर जाए तो। यहाँ पे मार्केट है और ये हिंटरलैंड है, यदि मार्केट से हिंटरलैंड की ओर जाते हैं तो प्रोडक्टिविटी भी कम होती है और क्रॉप इंटेंसिटी भी कम होती है, ऐसा इन्होंने प्रिंसिपल अप्लाई किया। फिर एग्रीकल्चर लैंड यूज चेंज होते हैं डिस्टेंस बढ़ने पर मार्केट से, यानी कि यहाँ पे यदि किस लैंड यूज करेंगे इंटेंसिव तो यहाँ पे एक्सटेंसिव करेंगे, यानी लैंड यूज चेंज होता रहेगा। यहाँ पे यदि वेजिटेबल के लिए क्रॉपिंग करेंगे तो यहाँ पे वेजिटेबल नहीं उगाएंगे, यहाँ पे उगाएंगे कोई स्पेसिफिक ग्रेन वाला फूड्स, ठीक है। तो ऐसा लैंड भी चेंज होता है, ऐसा दो प्रिंसिपल अप्लाई किया। तो इस प्रिंसिपल पे आप देख सकते हो कि उन्होंने एक फार्मूला डिड्यूस किया कि प्रॉफिट निकालने का। अभी हम लोग क्या देखे थे कि von Thunen के जो मॉडल है वो देखता है कि लैंड यूज पैटर्न बताता है कैसे लैंड यूज करते हैं, और उसके हायरार्की बताता है कि जो एग्रीकल्चर जो क्रॉप होंगे उसके हायरार्की क्या होंगे। तो लैंड यूज पैटर्न के लिए उन्होंने फार्मूला दिया कि फार्मर कैसे प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए क्या क्या कौन सी क्रॉप उगाते हैं, उसके लिए प्रॉफिट जो प्रॉफिट निकालने के लिए उन्होंने फार्मूला दिया, ठीक है। तो यहाँ पे L क्या है, टोटल रेंट या नेट प्रॉफिट। Y क्या है, क्रॉप इंटेंसिटी या प्रोडक्टिविटी। आपको पता होगा प्रोडक्टिविटी और इंटेंसिटी मार्केट एरिया से दूर जाते हैं तो घटती है। P यहाँ पे हो गया मार्केट वैल्यू पर यूनिट, यानी कोई भी क्रॉप है उसके मार्केट वैल्यू क्या है। ये है per unit cost of cropping. और K और M, K क्या है distance from market to agriculture field, M क्या है टन ट्रांसपोर्ट कॉस्ट, ठीक है। आप ए देखोगे तो ए सभी जगह यूनिफॉर्म होगा, क्योंकि हमने बेसिक एजम्पशन माने हैं कि सॉइल फर्टिलिटी सब जगह सेम है, क्लाइमेट सेम है, तो आप देख सकते हो कि जो पर यूनिट जो कॉस्ट होंगी सब सेम होंगी। तो इसका यदि सिंप्लीफाइड वर्जन आप देखोगे तो प्रॉफिट जो होंगे L equal to P minus K M। तो यहाँ पे मार्केट प्राइस जिसकी ज़्यादा होगी और K और M दोनों को मिनिमाइज करना चाहेगा फार्मर, यानी कि फार्मर चाहेगा कि मार्केट के पास ही उगाए और पर टन जो ट्रांसपोर्ट कॉस्ट कम हो जाए और डिस्टेंस भी कम हो। तो K M को मिनिमाइज करना चाहेगा और M को P को मैक्सिमाइज करना चाहेगा। तो जिसकी मार्केट वैल्यू ज़्यादा होगी और जिसकी लागत को कम करना चाहेगा फार्मर, ठीक है। तो अब देख लेते हैं कि उन्होंने हायरार्की क्या दिया एग्रीकल्चर क्रॉप्स की। तो मार्केट यानी प्रोडक्टिविटी या हाँ सॉरी प्रॉफिट किसकी ज़्यादा होगी उसके बेसिस पे हायरार्की दिया कि जो फ्रूट्स हैं, वेजिटेशन है, इनके क्या मार्केट वैल्यू ज़्यादा होंगी, डेयरी का उसके बाद होगा, फिर मिक्स्ड क्रॉप और लाइव स्टॉक फार्मिंग का उसके बाद होगा, फिर वीट फार्मिंग, फिर रेंचिंग होगा। इसके बेसिस पे इन्होंने लैंड यूज का पैटर्न बताया, वो हम लोग देखेंगे कि लैंड यूज का पैटर्न इन्होंने एक जोन में डिवाइड किया। लेकिन इससे पहले यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे देख लेते हैं कि मान लो वेजिटेबल का जो मार्केट प्राइस 100 है और यदि राइस का 90 होगा तो वेजिटेबल जो होती है वो क्या जल्दी सड़ जाती है, यानी पेरिसेबल होती है। तो पेरिसेबल होती हैं और वो बल्कि भी होती हैं, यानी ज़्यादा भारी भी होते हैं। तो भारी और बल्कि और पेरिसेबल होने के चलते जो फार्मर होते हैं वो क्या नज़दीक में वेजिटेबल ग्रो करना चाहते हैं, यानी फल फूल जो नज़दीक में ग्रो करना चाहते हैं क्योंकि जल्दी ख़राब ना हो जाए और उसको केयर से मतलब बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत पड़ती है मार्केट में ले जाने के लिए। तो क्या करते हैं जो फार्मर होते हैं वो प्रॉफिट अपना बढ़ाना चाहते हैं, इसलिए वेजिटेबल जो ग्रो करते हैं वो मार्केट के पास ग्रो करते हैं, क्योंकि उसको केयर करना, जैसे मान लो टमाटर है, टमाटर यदि दूर से लाओगे मार्केट में तो आएंगे उसको ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो मार्केट के पास यदि टमाटर उगाओगे तो क्या होंगे, ईजी टू कैरी होगा और बहुत ज़्यादा बल्कि होता है तो ट्रांसपोर्ट कॉस्ट भी कम होगा और मार्केट में वैल्यू ज़्यादा है उसके। और आप ये भी तो ध्यान रखो कि जो मार्केट के पास है वो इंटेंसिव फार्मिंग करते हैं, यानी एक साल में 3-4 से ज़्यादा क्रॉप ग्रो करते हैं, ठीक है। तो अब बोल सकते हो कि जो टमाटर है वो 1-2 महीने में रेडी हो जाता है। तो इंटेंसिव फार्मिंग चलते टमाटर जो फ्रूट वेजिटेबल्स हैं वो क्या मार्केट के पास ही ग्रो करते हैं। तो उसके बेसिस पे आप देखोगे von Thunen में जो डिड्यूस किया कि क्या क्या जोन होते हैं, तो ये रहा मार्केट जोन, तो मार्केट यहाँ पे है, उसके पास में उन्हें वेजिटेबल ग्रो करते हैं फार्मर मैक्सिमाइज करने के लिए प्रॉफिट। फिर टिम्बर फार्मिंग होती है। अब यहाँ पे टिम्बर फार्मिंग उस समय दोस्तों मार्केट में जब इन्होंने जो थ्योरी डेवलप किया था उस समय मार्केट एरिया में टिम्बर यानी कि यहाँ पे घर बनाने के लिए टिम्बर की ज़रूरत पड़ती थी और वहाँ पे एनर्जी के लिए भी, खाना बनाने के लिए एनर्जी के लिए भी टिम्बर की ज़रूरत पड़ती थी। तो टिम्बर बहुत बल्कि होता है, इसलिए वो पास में ही ग्रो करते हैं, यानी इसका जो प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए वेजिटेबल के बाद का जो एरिया होता है वो टिम्बर ग्रोइंग होता है। फिर वेजिटेबल ऑयल यानी कि यहाँ पे तिलहन वाली फसलें ग्रो करती है उसके बाद वाले में, और फूड ग्रेन्स भी ग्रो करते हैं। इसके बाद लो प्रोडक्टिविटी वाले फूड क्रॉप ग्रो करते हैं। फिर थ्री फील्ड सिस्टम यहाँ पे पैटर्न अपनाया जाता है। फिर रेंचिंग अपनाया जाता है। इसको थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। तो देखो थ्री फील्ड जो सिस्टम है यहाँ पे तीन कटिया सिस्टम, उसमें 1/3, क्योंकि वहाँ पे एक्सटेंसिव फार्मिंग होती है तो 1/3 और जो होती है एरिया वो क्रॉप के लिए होती है, 1/3 ग्रासलैंड होते हैं, फिर 1/3 अनक्रॉप्ड होती है, यहाँ पे छोड़ दिए जाते हैं, ठीक है। फिर जोन 6 वाले होते हैं रेंचिंग एंड लाइव स्टॉक होती है। तो जो वहाँ पे जो von Thunen का जो मॉडल है उन्हें जर्मनी के जो एरिया था उसके आधार पर किया, तो वहाँ पे मार्केट एरिया से जैसे दूर जाते हैं वैसे ही एक्सटेंसिव फार्मिंग होती है, यानी इंटेंसिव फार्मिंग की कमी होती है। जोन एरिया में क्या कहते हैं पेरिसेबल गुड उगाते हैं। जोन 2 में फॉरेस्ट या टिम्बर वाले फार्मिंग करते हैं। जोन 3 में मीडियम इंटेंसिटी वाले जैसे वेजिटेबल ऑयल हो गया तिलहन वाले फसल करते हैं। फिर जोन 5 में, जोन 4 में क्या करते हैं वीट राइस बार्ली ऐसे उगाते हैं। फिर जोन 5 में 3 फोल्ड सिस्टम अपनाते हैं क्रॉप के लिए, ग्रासलैंड के लिए और अनक्रॉप के लिए। जोन 6 में लाइव स्टॉक वाली फार्मिंग या रैंचिंग करते हैं, ठीक है। तो ये रहा von Thunen का मॉडल। अभी तक हम लोग देखें बेसिक टर्मिनोलॉजी देखें और उनके रिड्यूस करने का फॉर्मूला देखें कि प्रॉफिट मैक्सिमाइज करने के लिए कौन कौन से क्रॉप कहाँ पे ग्रो की जाती है, लैंड यूज कैसा रहता है, और हायरार्की भी देखें कि हायरार्की क्या होती है क्रॉप की, ये हायरार्की, ठीक है। अब देखते हैं कि क्या स्टिल रिलेवेंट है von Thunen का मॉडल। देखो अभी के आप देखो कि इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट हो गया तो आप von Thunen model आप इन रिलेवेंट देखोगे इंडिया में भी या मोस्ट डेवलप्ड कंट्री में, लेकिन डेवलपमेंट कंट्री में जहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन उतनी ज़्यादा एडवांस नहीं है वहाँ पे आपको ये रिलेवेंट मिलेगा, ठीक है। क्योंकि इंडिया में आप देखोगे जैसे अमूल मिल्क हो गया, तो अमूल मिल्क आप देखो गुजरात में यदि पैकिंग होता है तो आप देखो ऑल ओवर इंडिया में आपको देखने को मिलेंगे, मतलब अमूल दूध आप परचेज कर सकते हो ऑल ओवर इंडिया। ऐसा नहीं है कि मार्केट के पास ही अमूल का पैकेजिंग होता है, क्योंकि रेफ्रिजरेटर और ट्रांसपोर्टेशन का इतनी ज़्यादा एडवांस हो गए हैं कि अब जल्दी चीज़ें ख़राब नहीं होती है। आप देखो गुजरात या महाराष्ट्र से जो केले होते हैं पूरे साउथ इंडिया या कहीं पे दूसरे यहाँ भी एक्सपोर्ट किए जाते हैं। तो आप देख सकते हो ट्रांसपोर्टेशन का एडवांसमेंट और रेफ्रिजरेटर का एडवांसमेंट चलते von Thunen का जो मॉडल है आज की में रिलेवेंट नहीं है, लेकिन जहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी उतनी ज़्यादा एडवांस नहीं, वहाँ पर रिलेवेंट आप देखने को मिलेंगे von Thunen का मॉडल। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना ही। यहाँ पे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर जो UPSC ने पूछा वह उसका क्वेश्चन मैं यहाँ पे मेंशन कर दिया हूँ, कमेंट करके इसको आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.